नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Govt Exam Study में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, लेखपाल की परीक्षा तिथि आ गई है, जो कि 19 तारीख है। तो आज से दोस्तों हम लगभग 1000 प्रश्नों की सीरीज़ लेकर आए हैं आपके लिए, जिसका कि प्रैक्टिस सेट आज हम पहला लगाने जा रहे हैं। तो दोस्तों 25 क्वेश्चन डेली हम लोग करेंगे और आपको देखिए दोस्तों क्या करना है, अपने आंसर को लिखते जाना है और लास्ट में उसको मैच करके देखना है कि आपके कितनी तैयारी है और जिस भी टॉपिक में आपकी योजना में या किसी भी जगह जहां आपको लगे कन्फ्यूज़न है उसको आपको अभी और पढ़ना है। तो देखिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, स्वाधार गृह योजना को कौन सा मंत्रालय कार्यान्वित करता है? महिला और बाल विकास मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, शिक्षण एवं तकनीकी मंत्रालय या फिर गृह मंत्रालय। तो देखिए दोस्तों, इसका उत्तर क्या होगा आपका? इसका उत्तर होगा महिला और बाल विकास मंत्रालय, ए इसका उत्तर होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तहसीलदार किस स्तर पर राजस्व प्रशासनिक अधिकारी होता है? खंड स्तर, जिला स्तर, तहसील स्तर या फिर ग्राम स्तर। तो किस स्तर पर होता है? तहसीलदार आपका तहसील स्तर पर राजस्व प्रशासनिक अधिकारी होता है। टू का सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राम पंचायत में महिलाओं के लिए कुल कितने विषयों पर पंचायतों को शक्ति प्रदान की गई है? बताइए, एक ग्राम पंचायत में महिलाओं को कुल कितने विषयों पर पंचायतों को शक्ति प्रदान की गई है? तो आपको पता है महिलाओं के लिए क्या है, 33% का कोटा है। तो 3 का क्या होगा आपका बी। जब भी महिलाओं के लिए कोई बात होगी ना ग्राम पंचायत में, बिना सोचे समझो आपको 33% मार देना है। तो 3 का बी। अंग्रेजों द्वारा रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ पर लागू की गई थी? बरार, कुर्ग, मद्रास या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए आपको पता होगा शायद रैयतवाड़ी व्यवस्था जो थी वो आपकी मद्रास में, ये यहाँ पे चालू की गई थी पहली बार। ठीक है, कहाँ पर लागू की गई थी? मद्रास में। सी ऑप्शन है 4 का। आगे देख लीजिए, थियोडोलाइट का क्या कार्य है? ये हो सकता है आपके लिए नया हो। ये एक इंस्ट्रूमेंट होता है। ठीक है दोस्तों, ये देखिए मैंने फोटो बनाई हुई है, इस तरह का इंस्ट्रूमेंट होता है। इसकी क्या कार्य होता है देखिए, एक यंत्र जिसकी सहायता से समतल कोण तथा ऊंचाई कोण की माप की जाती है, विद्युत धारा का माप, चुंबकीय प्रभाव का माप, समुद्र की गहराई का माप। तो देखिए दोस्तों, थियोडोलाइट जो होता है वो आपकी सीमा निर्धारित कर, करी जाती है ना, प्रदेश की या खेतों की किसी भी चीज़ की सीमा निर्धारण करते हैं तो थियोडोलाइट के यूज़ करते हैं। इस यंत्र से समतल कोण तथा ऊंचाई कोण की माप की जाती है। ठीक है दोस्तों, तो 5 का आपका ए है। फ्लोरिकल्चर से क्या तात्पर्य है? फलों और सब्जियों के उत्पादन से, फूलों के उत्पादन से, सब्जियों के उत्पादन से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फ्लोरिकल्चर देखिए दोस्तों फूलों के उत्पादन से है। अगर आपको पता होगा सब्जियों के उत्पादन को बोलते हैं ओलेरीकल्चर। हो सकता है आप में से कई लोग जानते भी हों, ओलेरीकल्चर आपका सब्जियों के उत्पादन के लिए होता है। ठीक है, और फ्लोरिकल्चर फूलों के उत्पादन के लिए। ठीक है, सातवां देखिए है, उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा वन्य जीव विहार है। देखिए मैंने आपसे बताया भी है, ग्राम विकास वाले में आपके में किस विकास वाली चीज़ें तो आती ही हैं, बाकी यूपी स्पेशल भी आता है, तो आपको यूपी की चीज़ें भी अच्छे से पता होनी चाहिए। उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा वन्यजीव विहार कौन सा है? कछुआ वन्यजीव विहार, हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, महावीर स्वामी वन्यजीव विहार या फिर ओखला पक्षी विहार। अब देखिए आपको इन सभी की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, नहीं पता आप तुरंत अभी सर्च करिए और सबकी लोकेशन देखिए कहाँ कहाँ है, ठीक है। तो सबसे बड़ा वन्यजीव विहार आपका कौन सा है? हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, ठीक है, सातवें का बी है आपका। और ये भी क्वेश्चन पूछा गया एक बार, कितने जिलों में फैला हुआ है? तो ये पांच जिलों में फैला हुआ है, ठीक है, हस्तिनापुर वन्यजीव विहार, मुजफ्फरनगर, मेरठ, हापुड़, बिजनौर और अमरोहा, ठीक है, पांच जगह में फैला हुआ है। अगला देखिए क्या है, सुमेलित करना है आपको, दो सूचियां दी हुई हैं, सुमेलित करना है। ताप विद्युत संयंत्र एक तरफ दिए हैं और एक तरफ जनपद दिए हुए हैं। अब देख लीजिए, आपको पता होगा शायद ज़्यादातर लोगों को पनकी जो है वो कानपुर में है, तो डी का क्या हो गया आपका, वन हो गया, पनकी कानपुर में है, ठीक है। ऐसे ही देखिए ओबरा, ओबरा आपका कहाँ पे है बताइए, ओबरा आपका कहाँ पे है, सोनभद्र में है, तो सी का टू हो गया। अब देखिए डी का वन और सी का टू जहाँ भी हो वही ऑप्शन आपका हो जाएगा। एट का क्या हो जाएगा, बी। हरदुआगंज आपका अलीगढ़ में है, अनपरा आपका सोनभद्र में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, उत्तर प्रदेश की कौन सी जनजाति बहुविवाह आचरित करती है? गोंड, जौनसारी, थारू या फिर खरवार। कौन सी करती है? जौनसारी। जौनसारी जो है वो बहुविवाह है, तो अब जौनसारी जनजाति क्या करती है? बहुविवाह, तो नाइन का बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लिए, उत्तर प्रदेश में पहली खनिज नीति की घोषणा कब की गई थी? तीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे, उनतीस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानबे, इकतीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे या फिर अट्ठारह अगस्त उन्नीस सौ पंचानबे। तो कब आई है पहली खनिज नीति? अट्ठानबे में आपकी आई है। अगर आपको ईयर याद होगा तो भी आप कर लेंगे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में पहली खनिज नीति की घोषणा की गई थी, ठीक है, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठानबे को। सामान्य तौर पर मंत्री परिषद की अवधि होती है चार वर्ष छः महीने, पाँच वर्ष, छः वर्ष या फिर तीन वर्ष तीन माह। तो आपको पता है इसका उत्तर क्या होगा, बी, पाँच साल। पाँच साल सरकार का होता तो पाँच साल आपकी मंत्री परिषद की भी अवधि होगी। ग्यारह का बी। हदबंदी कानून संबंधित है किससे है? भूमि उत्पादन से, भूमि विषमता को दूर करने के लिए, ऊपर के दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ट्वेल्व का क्या है, बी है। भूमि विषमता को दूर करने के लिए हदबंदी कानून आया है। ये हदबंदी कानून समझिए एक तरह से आया था सीमा निर्धारण के लिए कि सीमा कैसे निर्धारित की जाए उसके लिए आया था। तो ये भूमि विषमता को दूर करने के लिए संबंधित है, ठीक है, ट्वेल्व का बी।
पंचायती राज को डैश के अंतर्गत स्वशासन की इकाई के रूप में संगठित किया गया। मूल अधिकार के हिसाब से है, प्रस्तावना के, नीति निर्देशक तत्वों के हिसाब से, या फिर सेवेंटी थर्ड जो आपका कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यानी कि संशोधन हुआ था। तो पता होगा आपका तेरह का क्या है, डी। भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संशोधन से आपको पंचायती राज का गठन कराया गया था, ठीक है। अब इसकी पूरी डिटेल आप एक पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, उत्तर प्रदेश में चकबंदी योजना का प्रारंभ किस वर्ष हुआ? किस वर्ष हुआ है इसका? डी है 1954, ठीक है। आपको दोस्तों लिंक में डिस्क्रिप्शन दे दूंगी, टेलीग्राम का लिंक दे दूंगी, आप टेलीग्राम को भी जरूर ज्वाइन करिएगा क्योंकि मैंने वहाँ पे आपको ग्राम विकास की पीडीएफ प्रोवाइड करी है, घटना चक्र की, अरिहंत की, सबकी आपको बुक्स मिल जाएंगी, आप उनको एक बार पढ़ लीजिएगा, आपके पास टाइम है अभी। तो उन्नीस सौ चौवन में चकबंदी योजना का प्रारंभ उत्तर प्रदेश में हुआ था, फोर्टीन का डी। नेक्स्ट देखिए, ग्यारहवीं अनुसूची में उल्लिखित कुल कितने विषयों पर पंचायतों को शक्ति प्रदान की गई? सत्ताईस विषय, अट्ठाईस विषय, तीस विषय या फिर उनतीस विषय। तो पंचायतों को कितने विषय पे ये प्रदान की गई शक्ति? उनतीस पे। और देखिए इसी से एक और चीज़ आपको आपकी क्लियर हो गई, अनुसूची कौन सी है पंचायत की? ग्यारहवीं अनुसूची, ठीक है। और पंद्रह का डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। राष्ट्रीय पेयजल मिशन भारत सरकार द्वारा किस वर्ष शुरू किया गया? किस वर्ष शुरू किया गया बताइए? उन्नीस सौ पचासी, छियासी, तिरानवे या फिर छियानवे, बताइए किस वर्ष पे ये आपका पेयजल मिशन कब शुरू हुआ आपका? सोलह का क्या होगा? सोलह का बी है, उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, शजरा क्या है? ये सब देखिए सजरा वगैरह मैंने आपको पढ़ाया है, लेखपाल का आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगा, आप वहाँ जाएंगे, मैंने आपको चकबंदी, सजरा, आपको जो मेजरमेंट होते हैं ये सब बताया, आप उनको ज़रूर देख लीजिएगा एक बार, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, तीन चार वीडियो लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सेवनटीन का क्या है, छोटी छोटी वीडियो देख ज़रूर लीजिएगा। सजरा क्या है? सजरा आपका एक मानचित्र है, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, राष्ट्रीय पशुधन बीमा योजना चलाई जा रही है कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के कुछ मंडलों में, पूर्वांचल के कुछ जिलों में, बुंदेलखंड क्षेत्र या फिर संपूर्ण प्रदेश में। कहाँ पे चलाई जा रही है बताइए? अठारह का डी है, राष्ट्रीय पशुधन बीमा योजना संपूर्ण प्रदेश में चलाई जा रही है। नेक्स्ट देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में कृषि विभाग की स्थापना किस वर्ष की गई? अठारह सौ पचहत्तर, छिहत्तर, तिरानवे या फिर चौहत्तर में। तो उत्तर प्रदेश में कृषि विभाग की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर में की गई है, उन्नीस का ए होगा। नेक्स्ट देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक वनाच्छादित जनपद कौन सा है? ट्वेंटी का क्या होगा? लखीमपुर खीरी, महाराजगंज, पीलीभीत या फिर सोनभद्र। सबसे ज़्यादा वन वाला क्षेत्र कौन सा है आपको पता होगा, ट्वेंटी का डी है, सोनभद्र सर्वाधिक वनाच्छादित जनपद है आपका, ठीक है। देखिए दोस्तों, इसी चैनल पे आपको प्लेलिस्ट में आप जब जाएंगे ना तो gramin vikas का एक अलग है और हिंदी के भी प्रैक्टिस सेट का एक अलग है, तो आप उससे हिंदी के प्रैक्टिस सेट जरूर ला के देखिएगा, उससे आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस जगह पे वीक है, कौन से टॉपिक में आप गड़बड़ कर रहे हो, तो उसको आप और पढ़ के जाओगे।
इक्कीस का देख लीजिए, पंचायत चुनावों में अनुसूचित जातियों के लिए पदों का आरक्षण किस राज्य पर लागू नहीं होगा? उत्तर प्रदेश में, असम में, अरुणाचल प्रदेश में या फिर हरियाणा में? बताइए कहाँ पे है, इस किस राज्य पर लागू नहीं होगा अनुसूचित जातियों का? अरुणाचल प्रदेश में। इक्कीस का क्या है? सी। ठीक है, नेक्स्ट देख लीजिए, प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया? 10 अगस्त 2018, 15 अगस्त 2018, 26 जनवरी 2018 या फिर 10 जनवरी 2018। कब लागू किया गया, कब प्रारंभ किया गया प्रधानमंत्री रोजगार? आपका लागू किया गया है 15 अगस्त 2018 को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपको योजनाओं वाले पता होने चाहिए कब क्या, और जो रोजगार किसा-, किसानों से ज़रूर रिलेटेड है या फिर गांव वगैरह से, उनको ज़रूर रट लीजिएगा आप। ठीक है, इसका 22 का बी है। 23 देखिए, उत्तर प्रदेश में आर्मी एविएशन केंद्र कहाँ पर स्थित है? लखनऊ, ग्रेटर नोएडा, झांसी या फिर आगरा। कहाँ पे है आर्मी एविएशन केंद्र आपका? झांसी में है। 23 का सी है। नेक्स्ट देख लीजिए, उत्तर प्रदेश का एकमात्र शास्त्रीय नृत्य है कथकली, मोहिनीअट्टम, कथक या फिर इनमें से कोई नहीं। कहाँ पे है? 24 का आपका सी है, कथक। उत्तर प्रदेश का जो शास्त्रीय नृत्य है वो कौन सा है आपका? कथक है। ठीक है, मोहिनीअट्टम केरल का है। सबसे लास्ट क्वेश्चन आपका है आखिरी आज का, एक लाठा बराबर होता है 8 फीट 3 इंच, 99 इंच, एक कदम या फिर ए और बी दोनों। तो देखिए दोस्तों, एक लाठा आपका बराबर होता है 8 फीट 3 इंच के, 99 इंच के, यानी कि ए और बी दोनों के बराबर होता है दोस्तों। तो आपको देखिए दोस्तों पूरा आपने कर लिया होगा, आपके कितने नंबर आए कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए क्योंकि हमारे पास टारगेट है 1000 प्रश्नों का। 1000 प्रश्न हमको डेली लगाने हैं, 25 क्वेश्चन, यानी कि डेली हमको 25 क्वेश्चन लगाने हैं, तो हम लोग इसको 2 महीने में ख़त्म कर देंगे। ठीक है दोस्तों, जल्दी ही ख़त्म कर लेंगे हम लोग। चैनल को आप SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिएगा और जित-, अगर आपके कोई फ्रेंड हो उनको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।